दिवंगत पूर्व राश्पती एपिजी अब्दुल कलाम का पार्थिव शरीर दिल्ली से रामिश्वरम के लिए रवाना हो गया है। ग्यारे बजे उनका अंतिन संसकार किया जाएगा। डॉक्टर कलाम के पार्थिव शरीर के साथ रक्षा मंत्री मनोहर परिरकर और केंद्रे मंत्री वेंकर या नाइडू और राधा कुष्णन भी रामिश्वरम के लिए रवाना हुए हैं। आपको बता दे कि सुमवार को मे खालने के शिलोंग में डॉक्टर कलाम का दिल का दौरा पढ़ने से निधन हो गया था। इसके बाद उनका पार्थिव शरीर मंगलवार को दिल्ली लाया गया था। संसक और सुप्रीम कोर्ट तक तरंगा आधा जुका दिया गया है। वहीं पीम के संसेत एक्षेत्र वार्णसी में भी एपीजे अब्दुल कलाम आजाद के लिए स्पेशल गंगा आती की गई। साथ ही लोगों ने उन्हें याद भी किया। आपको बता दे कि डौक्टर क जाता है।